हेलो दोस्तों, नमस्कार। स्वागत है आप सभी का GulabGuru computer smart class में। जैसा कि दोस्तों आप सभी को पता है कि हम लोग इस समय MS word बिल्कुल शुरू से सीख रहे हैं और ये चौथी क्लास है, यानी पार्ट फोर है। इस video के अंदर हम लोग जो है Page Layout Tab के बारे में पूरा कंप्लीट सीखेंगे। अगर आपने ये video पूरा देख लिया तो मैं आपको भरोसा दिलाता हूँ Page layout के एक एक बटन की जानकारी आपको पूरी हो जाएगी और Page layout के बारे में कोई दूसरा video देखने की ज़रूरत नहीं होगी। तो हेलो दोस्तों, मेरा नाम है गुलाब और आप देख रहे हैं GulabGuru computer smart class. दोस्तों अगर ये video आपको पसंद आता है, हमारे द्वारा दी गई जानकारी आपको अच्छी लगती है तो video को लाइक करिए, अपने दोस्तों के साथ भी इस video को शेयर करिए ताकि उनका भी फ़ायदा हो सके। और चैनल पर पहली बार हो, अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। चलिए video शुरू करते हैं। जैसा कि मैंने आपको बताया कि हम लोग जो है इस video के अंदर Page Layout Tab के बारे में पूरे सभी बटन्स की जानकारी सीखेंगे। इससे भी पहले मैंने इंसर्ट टैब के बारे में, होम टैब के बारे में और MS word के पूरे परिचय के बारे में जो है पूरा video बना करके चैनल पे अपलोड किया है, जिसकी मैंने प्लेलिस्ट भी बना रखी है। आप चैनल पे जाइए, अगर उन video को देखना चाहते हो तो प्लेलिस्ट वाले सेक्शन में सारे के सारे प्लेलिस्ट मिल जाएंगे, आप वहां से देख सकते हो। या फिर जो है MS word की पूरी प्लेलिस्ट इस video के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, जहां पर आप क्लिक करके ईजिली जो है उसे देख सकते हो। तो चलिए बात करते हैं MS word के Page Layout Tab के बारे में। तो देखिए Page Layout Tab को जो है काफ़ी सारे भागों में बांटा गया है, जैसे थीम, पेज सेटअप, पेज का बैकग्राउंड, पैराग्राफ और अरेंज। तो सबसे पहले हम लोग बात करेंगे थीम के बारे में। तो देखिए थीम से ही आपको इतना आइडिया लगा लेना है कि जितना भी पेज में थीम का करेक्शन करना हो, थीम का डिज़ाइन बदलना हो, वो सारा का सारा काम यहाँ से होने वाला है। तो चलिए सबसे पहले तो मैं यहाँ पर एक थीम बना लेता हूँ। यहाँ पर मैं जो है रन कमांड से रन कमांड से यहाँ पर जो है एक पैराग्राफ टाइप कर देता हूँ कुछ इस तरीके से। इस पैराग्राफ को जो है हम लोग सेलेक्ट कर लेते हैं, इसको कंट्रोल बी से करते हैं बोल्ट, थोड़ा सा इसका साइज़ बढ़ाते हैं कुछ इस तरीके से, कंट्रोल जे से करते हैं जस्टिफाई। ये पैराग्राफ तैयार हो चुका है। ऊपर की साइड में क्लिक करते हैं, इंटर बटन दबाते हैं और ऊपर की साइड में हम यहाँ पर दे देते हैं हेडिंग जो है page layout tab, page layout tab heading हमने दे दी है। और इसी के ठीक ऊपर जो है एक और हेडिंग दे देते हैं MS word. क्या देते हैं, MS word. ये आप सभी को समझाने के लिए मैं बता रहा हूँ, तो video में आप पूरा ध्यान से बने रहें, सारी चीज़ें आपको अच्छी समझ आएगी। देखिए यहाँ पर हम लोग सेलेक्ट करते हैं इसको, होम पर जा कर के इसको जो है हम कोई टाइटल दे देते हैं। जैसे कि मैं यहाँ से जो है क्लिक करता हूँ और यहाँ पर जो है काफ़ी सारे ऑप्शन हैं, तो यहाँ पर हम लोग टाइटल दे देते हैं। हमारा टाइटल ये रहेगा, थोड़ा सा मोटा कर देते हैं। और यहाँ पर जो है मैं इसको क्लिक करके इसको जो है हेडिंग दे देता हूँ। यहाँ पर काफ़ी सारे हेडिंग के प्रकार हैं, तो हम इस पर क्लिक करके कोई भी एक नॉर्मल हेडिंग दे देते हैं। तो हेडिंग वन या टू करके दे देते हैं, ये हेडिंग रहेगी। थोड़ा सा इसको जो है बोल्ड कर देते हैं। तो हेडिंग भी हमने बना ली है। इसके बाद चाहे तो आप इस पैराग्राफ को भी जो है थोड़ा सा और स्टाइल यहाँ से दे सकते हो, कोई दूसरा कुछ इस तरीके से। यहाँ पर काफ़ी सारे स्टाइल है, आप कोई भी स्टाइल दे दीजिए।
तो यहाँ से जो है हम लोग कुछ इस स्टाइल में रख लेते हैं, ये काफ़ी अच्छा लग रहा है। तो देखिए यहाँ से जो है हमने ये बना तो लिया है, कुछ इस तरीके से हमारा एक थीम बन चुका है। लेकिन अगर हमको इस थीम में कोई करेक्शन करना है तो हम जो है यहाँ पर Page Layout Tab में इस बटन का इस्तेमाल करेंगे। अगर आप इसमें कुछ और ऐड करना चाहो, जैसे कि मैं यहाँ पर जो है कुछ पिक्चर वगैरह ही ऐड कर लेता हूँ कुछ इस तरीके से। इसमें जो है कलर करेक्शन कर देते हैं और इसमें अगर आप कुछ लिखना वगैरह भी चाहो तो लिख सकते हो, लेकिन मैं ये सारी चीज़ें आपको समझाने के लिए बता रहा हूँ। तो पहले इसे आप इसे समझ लीजिए, वो लिखना या फिर इसको कैसे करना है वो आप कर सकते हो। यहाँ पर चलेंगे थीम पे, यहाँ पर काफ़ी सारे थीम के स्टाइल दिए गए हैं, देख सकते हो थीम का पूरा layout ही चेंज हो जा रहा है। अगर जो है आप अपने थीम का layout यहाँ से डायरेक्ट जो है चेंज करना चाहते हो तो बारी बारी से आप सब पे क्लिक करिए और जो भी आपको पसंद आ जाता है बस उस पर आप क्लिक कर दीजिए। देखिए इस तरीके से थीम का layout ही पूरा चेंज हो चुका है। इसी के बगल में आता है एक कलर का ऑप्शन। अगर आप जो है इस थीम में कोई कलर करेक्शन करना चाहते हैं, ये यानी कि सिर्फ ये जो लिखे हैं इनमें कोई भी बदलाव नहीं चाहते हैं, सिर्फ कलर करेक्शन करना चाहते हैं, तो देखिए सिर्फ कलर का करेक्शन हो रहा है, आप यहाँ से जो है वो कलर करेक्शन कर सकते हैं। ठीक इसी तरीके से आपको इसमें कलर करेक्शन नहीं करना है, सिर्फ इसके फ़ॉन्ट में चेंज लाना है। तो आप यहाँ पर फ़ॉन्ट पे क्लिक करिए। जब आप इस पर लेके जाओगे तो देखोगे सारे के सारे फ़ॉन्ट ऑटोमेटिक जो है बदल रहे हैं। तो यहाँ से आप जो है जिस पर भी क्लिक कर दोगे उस स्टाइल में फ़ॉन्ट चेंज हो जाएगा। और यहीं पर ये जो इफेक्ट वाला ऑप्शन है, इस पर क्लिक करके आप जो है अपने शेप में कोई भी इफेक्ट डाल सकते हो, लेकिन ये हमारे उतने काम का नहीं आता है, तो इसके लिए हम जो है इस पर ज़्यादा फोकस नहीं करेंगे। जो हमारे काम की चीज़ें थी वो मैंने आपको बता दी है। तो यहाँ से हमारा जो थीम वाला सेक्शन है वो कंप्लीट हो चुका है। अब बात करते हैं पेज सेटअप वाले सेक्शन की, जो कि आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसको आप पूरा ध्यान से ज़रूर देखिए। तो यहाँ पर कंट्रोल ए से करते हैं ऑल सेलेक्ट, डिलीट बटन से डिलीट, दोबारा यहाँ पर चलते हैं equal R A N D rand command का इस्तेमाल करेंगे। इसके बाद एक पैराग्राफ इस तरीके से इंसर्ट करा लेंगे और इसको जो है थोड़ा सा बड़ा कर लेते हैं, कंट्रोल ए से ऑल सेलेक्ट और इस ग्रेटर देन से बड़ा, और इसके बाद जो है यहाँ पर जाने के बाद बुलेट्स और यहाँ से पैराग्राफ सेंटर। तो इस तरीके से हमारा ये पैराग्राफ आ गया है। यहाँ पर हम लोग बात करेंगे मार्जिन के बारे में। देखिए जब हमने ये पैराग्राफ टाइप किया तो ऊपर की साइड में ये जो खाली जगह छूटी है, ये बगल में जो छूटी है और इस साइड में जो छूटी है जगह, इसी को जो है मार्जिन बोला जाता है। ठीक इसी तरीके से जब ये पैराग्राफ आप नीचे भी पूरा कंप्लीट कर दोगे यहाँ तक, तो नीचे की साइड में कुछ ऊपर की जैसे मार्जिन छूट जाएगी। जैसे मैं इसको जो है कॉपी कर लेता हूँ कंट्रोल सी से, और नीचे की साइड में आने के बाद यहाँ पर मैं पेस्ट कर देता हूँ। जैसे ही मैं पेस्ट करता हूँ तो देखिए नीचे की साइड में जो है यहाँ पर हमारा मार्जिन छूट गया है, यानी इस पेज में पूरा का पूरा मार्जिन छूटा हुआ है। अब मैं इसको थोड़ा सा इस तरीके से करके आपको दिखाता हूँ। देखिए इस तरीके से चारों तरफ जो है पेज का मार्जिन छूटा हुआ है, तो इसी को जो है मार्जिन बोला जाता है। इसको आप एडजस्ट भी कर सकते हो, जैसे कि जैसे जब आप इस पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर कई सारे जो है स्टाइल दिए गए हैं। अभी जो है ये नॉर्मल पे मार्जिन सेट है, यानी वन पॉइंट इधर है, वन पॉइंट इधर है, वन पॉइंट इधर है, वन पॉइंट का पूरा मार्जिन चारों तरफ है। अगर आप नैरो कर देते हो तो जीरो पॉइंट फाइव पॉइंट का यहाँ पर मार्जिन हो जाता है, कुछ इस तरीके से।
ठीक है, तो आप अपने डॉक्यूमेंट के अनुसार जो है मार्जिन को एडजस्ट कर सकते हो। वहीं यहाँ पर क्लिक करोगे तो कुछ इस तरीके से आएगा, यानी देख सकते हो यहाँ पर कुछ इस तरीके से जो है लाइंस बनी है, ये हमारे मार्जिन को इंडिकेट करती हैं। बारी बारी से जब उन पर क्लिक करोगे तो कुछ मार्जिन उसी तरीके से आपके पेज में अप्लाई हो जाएगी। ठीक है, अगर आप जो है नीचे की साइड में देखोगे तो यहाँ पर मैंने इसको नैरो कर देता हूँ, या फिर इसी में रहने देते हैं, या फिर जो है नॉर्मल कर देते हैं जैसा पहले था। ठीक है, नॉर्मल करने के बाद मैं देखिए यहाँ पर एक और बटन है कस्टम मार्जिन का। अगर आप खुद से अपने पेज में मार्जिन को सेट करना चाहते हो तो आप कस्टम मार्जिन पे क्लिक करिए। यहाँ से जो है टॉप में कितनी मार्जिन देनी है, बॉटम में, लेफ्ट में, राइट में, वो मार्जिन यहाँ पर डाल दीजिए, जैसे 0.5 या 0.4, वो सब डालने के बाद जो है यहाँ पर जो है आपको ओके बटन पे क्लिक कर देना है, तो उतना मार्जिन आपके अगल बगल जो है हो जाएगा। इसके बाद यहाँ से ये हमारा कंप्लीट हो चुका है। अब बात करते हैं ओरिएंटेशन के बारे में। तो ओरिएंटेशन से जो है आप अपने पेज को जो है पोर्ट्रेट और लैंडस्केप कर सकते हो, यानी खड़ा और लेटा हुआ। अक्सर आपने देखा होगा जब कोई प्रिंटिंग करते हैं हम तो कोई डॉक्यूमेंट जो है लेटा हुआ यानी कुछ इस तरीके से होता है और प्रिंट होकर के आता है, लेकिन कोई कोई डॉक्यूमेंट जो है इस तरीके से होता है। तो ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप अपने डॉक्यूमेंट को किस तरीके से डिज़ाइन करना चाहते हो प्रिंट के हिसाब से। अगर आपको कोई डॉक्यूमेंट जो है चौड़े पेज में जो है प्रिंट करना है, चौड़े पेज के हिसाब से अगर आप डिज़ाइन कर रहे हो तो आप जो है यहाँ से ये लैंडस्केप मोड को सेलेक्ट कर लीजिए। अगर आप जो है खड़े पेज में डिज़ाइन करना चाहते हो तो इसको सेलेक्ट कर लीजिए। यहाँ पर जो सबसे इंपॉर्टेंट बात आती है वो पेज को लेकर के आती है। जब हम कोई डॉक्यूमेंट बनाते हैं ये MS word में तो सबसे पहले हमें पेज को सेट करना चाहिए। अगर आप जो है पेज को सेट करके डॉक्यूमेंट नहीं बनाओगे तो जब प्रिंट करोगे तो आपका जो पेज में जो डॉक्यूमेंट बनाया रहोगे उसके हिसाब से नहीं आएगा, बल्कि इधर उधर बिखर जाएगा। तो ज़्यादातर मार्केट में जो है ए फोर साइज़ के पेपर आते हैं, तो आपको जो है जब भी आप MS word में काम करो तो ए फोर साइज़ का पेपर सेलेक्ट कर लीजिए, या फिर जो भी आपके पास पेपर का साइज़ है आप यहाँ पर देख सकते हो, वो पेपर का साइज़ आपको यहाँ पर मिल जाएगा, उसको जो है क्लिक कर लीजिए। अगर आपको जो है जो पेपर आप इस्तेमाल करते हो इसमें नहीं मिलता है तो आप यहाँ से जो है मोर पेपर साइज़ पर क्लिक करके यहाँ से जो है खुद का इसका हाइट और विड्थ डाल करके पेपर का साइज़ डिज़ाइन कर सकते हो। जैसे मैं इसको थोड़ा सा बढ़ा लेता हूँ और इसको थोड़ा सा कम कर लेता हूँ। कम करने के बाद नीचे की साइड में प्रीव्यू भी आप देख सकते हो और जब आप ओके करोगे तो पेज का साइज़ कुछ उसी तरीके से आएगा। तो यहाँ से आप अपने पेज का साइज़ सबसे पहले ले लीजिए, जो भी आप डॉक्यूमेंट बनाना चाहते हैं। अगर आपको पेज का साइज़ नहीं मिलता है तो आप इस पर क्लिक करके पेज का साइज़ ले सकते हैं। फिलहाल मैं जो है ए फोर साइज़ पे क्लिक कर देता हूँ। अभी जो है हमारा पेपर का साइज़ जो है ए फोर साइज़ है और जो हमारे पास मार्केट में ज़्यादातर अवेलेबल होते हैं वो ए फोर साइज़ के पेपर ही अवेलेबल होते हैं। इसके बाद बात करते हैं कॉलम बटन के बारे में। तो इस बटन का इस्तेमाल करके आप अपने पेज में कई सारे कॉलम को डिवाइड कर सकते हो। अक्सर आपने देखा होगा कि कोई भी स्टोरी वाली बुक होती है तो उसमें दो तीन कॉलम में स्टोरी लिखी होती है, या फिर आप न्यूज़पेपर को ले लीजिए, न्यूज़पेपर में देखोगे तो आप कॉलम में जो है सारी जानकारियाँ लिखी होती है, जैसे टू कॉलम में, थ्री कॉलम में, कुछ इस तरीके से। अभी आप देख सकते हो कि कॉलम पे जैसे ही मैंने टू कॉलम सेलेक्ट किया तो हमारा ये जो है कॉलम में डिवाइड हो गया है। पहले जो है ये एक कॉलम है और ये दूसरा कॉलम है। आप जो है यहाँ से रूलर से भी पता कर सकते हो। वैसे ही अगर आप जो है थ्री कॉलम में डिवाइड करना चाहते हो तो थ्री कॉलम पे क्लिक करिए, ये थ्री कॉलम में डिवाइड हो जाएगा, यानी तीन कॉलम में बढ़ जाएगा। यहाँ पर जो है अगर आप जो है लेफ़्ट पे क्लिक कर दोगे तो लेफ़्ट वाला कॉलम थोड़ा सा छोटा रहेगा और राइट साइड में कॉलम जो है थोड़ा बड़ा रहेगा, कुछ इस तरीके से अभी आप देख सकते हो। अक्सर आपने न्यूज़पेपर वगैरह में ऐसा देखा होगा, अगर आप राइट साइड में थोड़ा छोटा करना चाहते हो और लेफ़्ट साइड में बड़ा तो इस तरीके से सेलेक्ट कर लीजिए, देखिए कुछ इस तरीके से आ जाएगा। अगर आप जो है देखिए यहाँ पर तीन ही कॉलम को डिवाइड करने के लिए ऑप्शन दिया गया है। अगर आपको इससे ज़्यादा कॉलम अपने पेज में बनाने हैं तो आप मोर कॉलम पे क्लिक करिए। यहाँ पर जो है कॉलम का साइज़ दे दीजिए, जैसे मैं यहाँ पर जो है फाइव कॉलम दे देता हूँ। फाइव कॉलम मैंने दे दिया है और आप चाहो तो यहाँ से स्पेसिंग वगैरह भी देख सकते हो कितना स्पेसिंग चाहिए पहले कॉलम में और दूसरे कॉलम में कितना स्पेसिंग चाहिए। यहाँ से जो है आप क्लिक करके यहाँ पर प्रीव्यू देख सकते हो और यहाँ पर ओके कर दीजिए। तो देखोगे हमारा डॉक्यूमेंट में पाँच कॉलम बन चुके हैं। फिलहाल हमको, हम जो है इसको दोबारा से वापस लाने के लिए वन कॉलम कर देते हैं, सारा का सारा डाटा पहले जैसा हो जाएगा। कॉलम में आपको एक और चीज़ समझनी है कि अगर आपको जो है इस वाले पेज को कॉलम में नहीं बांटना था, बल्कि इस वाले सिर्फ पेज को कॉलम में बांटना था, तो ये भी काम आप कॉलम बटन से बड़े ही आसानी से कर सकते हो। जिस भी जो है पेज को आपको कॉलम में बांटना है, जैसे मैं यहाँ पर और भी टेक्स्ट को पेस्ट कर लेता हूँ तब आपको अच्छे समझ में आएगा। देखिए मैं इस वाले पेज को जो है दो कॉलम में, तीन कॉलम में डिवाइड करने वाला हूँ, लेकिन मुझे इसको नहीं करना है। तो जिस भी पेज को करना है उसके सारे टेक्स्ट को सेलेक्ट कर लीजिए। इसके बाद जो है कॉलम पे जाइए और यहाँ पे जो है मोर कॉलम पे क्लिक करिए। जितने कॉलम में डिवाइड करना है ऊपर से सेलेक्ट कर लीजिए और यहाँ पर जो है सेलेक्टेड टेक्स्ट को जो है आपको सेलेक्ट रहने देना है और ओके कर देना है। तो देखोगे जितने भी हमने टेक्स्ट को सेलेक्ट किया था सिर्फ उसी में जो है कॉलम बने हैं, इसमें जो है कॉलम नहीं बने हैं। तो इस तरीके से अगर आपको जो है अलग पेज में कॉलम चाहिए, पहले वाले में नहीं चाहिए, तो ये भी अप्लाई आप कर सकते हो। अब बात करते हैं ब्रेक्स के बारे में। ये पेज ब्रेक है, कॉलम ब्रेक है और टेक्स्ट रैपिंग है। इन सभी के बारे में आपको बताता हूँ। देखिए पेज में अगर ब्रेक डालना हो तो आप इस बटन का इस्तेमाल करेंगे, जहाँ पर जो है आप ये माउस को क्लिक कर दोगे, इसके बाद इस पर जाने के बाद पेज ब्रेक कर दोगे तो वहाँ से आपका पेज ब्रेक हो जाएगा। इसी तरीके से जो है यहाँ पर जो है कॉलम ब्रेक है। अगर आप जो है कॉलम में ब्रेक लाना चाहते हो तो आप इस बटन का इस्तेमाल करोगे। जैसे कि अक्सर आपने देखा होगा, मैं यहाँ से कंट्रोल जेड करता हूँ और हमारे पास मान लीजिए थोड़ा सा ही टेक्स्ट है, इतना ही टेक्स्ट हमको जो है एक कॉलम में लिखना था, इतना, ठीक है। यहाँ से मैं कॉलम देता हूँ और यहाँ से टू कॉलम दे देता हूँ। इतना ही टेक्स्ट मुझे एक कॉलम में लिखना था। अब जो है दूसरे कॉलम में मुझे टेक्स्ट लिखना था, लेकिन कंडीशन ये है कि जब तक ये कॉलम भरेगा नहीं तब तक जो है हम दूसरे कॉलम में, यहाँ पर देखिए मैं कितना भी क्लिक कर दूँ कर्सर जो है दूसरे कॉलम में नहीं जा रहा है। तो इस कंडीशन में जो है हमको या तो जो है इंटर बटन दबा दबा के नीचे आना पड़ेगा, तब हम जो है इसके अंदर आएंगे, या फिर जो है आप यहीं पर रहने दीजिए क्लिक, यहाँ पर जाइए ब्रेक में और कॉलम को जो है ब्रेक कर दीजिए। तो देखोगे यहाँ से कॉलम हमारा जो है इस वाले में कर्सर टिमटिमाने लगा है और जो भी हम लिखना चाहते हैं अब लिखेंगे तो इस कॉलम में आएगा, इस वाले में नहीं आएगा। तो यहाँ से आप जो है कॉलम को ब्रेक कर ब्रेक कर सकते हो। अब बात करते हैं टेक्स्ट रैपिंग के बारे में। तो टेक्स्ट रैपिंग से देखिए यही मैंने यहाँ से जो है इसको डिलीट किया, यहाँ से पैराग्राफ को हटा दिया, यहाँ से भी हटा दिया, यहाँ से यानी जो हमारा पैराग्राफ बना था उसको मैंने हटा दिया है। लेकिन मुझे जो है जब मैं यहाँ पर क्लिक करूँगा और यहाँ पर टेक्स्ट रैपिंग कर दूँगा तो यहाँ से जो है देखिए अगले से स्टार्ट हुआ है, लेकिन ये पैराग्राफ नहीं है, नहीं ये कि नीचे से हुआ है। लेकिन यही काम अगर आप जो है इंटर बटन दबा के करते हो कुछ इस तरीके से, तो देखिए यहाँ पर जो है पैराग्राफ का आ चुका है। लेकिन अगर आप जो है टेक्स्ट रैपिंग करके करते हो तो वो पैराग्राफ सा नहीं आएगा, वो नीचे से ही लाइन स्टार्ट होगी। तो टेक्स्ट रैपिंग का काम यही है, ये हमारे उतने ज़्यादा काम में नहीं आता है, फिर भी मैंने आपको बता दिया है। बात करते हैं नेक्स्ट पेज के बारे में। तो यहाँ से क्लिक करके आप एक नया पेज इंसर्ट कराते हो, जहाँ से जो है आपका माउस जहाँ पर क्लिक रहेगा, जैसे मैं यहाँ देखिए यहाँ पर जो है मेरा माउस क्लिक है चूज वाले बटन पे, तो यहाँ पर जो है मैं जैसे ही क्लिक करूँगा यहाँ पर आने के बाद नेक्स्ट पेज, तो यहाँ से देखिए हमारा जो है चूज वाला यहाँ से जो है एक नेक्स्ट पेज यानी अगला पेज जो है यहाँ से नेक्स्ट पेज आ गया है। अब बात करते हैं इसी में ये जो कंटिन्यूअसली है इस बटन के बारे में। तो इस बटन से जो है आप पैराग्राफ में स्पेस दे सकते हो। देखिए मैं इस पर क्लिक करता हूँ और इसको डिलीट कर देता हूँ। यहाँ से भी ये जो पैराग्राफ है इसको क्लिक करके डिलीट कर देता हूँ। जब मुझे यहाँ से नया पैराग्राफ बनाना है मैं यहाँ पर क्लिक कर दूँगा और यहाँ पर जाने के बाद कंटिन्यूसली कर दूंगा। देखोगे यहाँ से ये पैराग्राफ बन चुका है। ठीक इसी तरीके से जो है अगर मुझे यहाँ पर भी पैराग्राफ बनाना है तो यहाँ पर भी जा कर के एक कंटिन्यूसली कर दूंगा, यहाँ पर भी पैराग्राफ बन जाएगा। तो कंटिन्यूसली बटन से इस्तेमाल करके आप इस तरीके से ऐड कर सकते हो। अब बात करते हैं इसी में दिया है इवन पेज और ओड पेज। आपने इवन नंबर और ओड नंबर के बारे में तो सुना ही होगा, जैसे दो चार छः आठ ये सब सम संख्याएँ होती हैं और एक तीन पाँच नौ सात ये सब जो है विषम संख्याएं होती हैं। ठीक इसी तरीके से पेज भी आप इंसर्ट करा सकते हो। जैसे मैंने यहाँ पे क्लिक किया और मैं ओड नंबर पे क्लिक करूँगा तो देखोगे थ्री पेज पे हम लोग डायरेक्ट चले गए हैं, बीच वाला पेज नहीं आया है। और ठीक मैं जो है यहाँ पर दोबारा से क्लिक करने के बाद जो है फिर से ओड नंबर पे क्लिक करूँगा तो हम सीधे जो है यहाँ पर जो है फाइव नंबर के पेज पर आ गए हैं। देखिए यहाँ पर जो है फाइव नंबर का पेज आ गया है ऑटोमेटिक। तीन पेज ही दिख रहे हैं लेकिन यहाँ पर जो है फाइव नंबर के पेज पे हम लोग जो है आ गए हैं। इसी तरीके से अगर आप जो है इस पर क्लिक करोगे दोबारा से और यहाँ पर इवन नंबर पे क्लिक करोगे तो आप जो है सिक्स नंबर पे पेज पे आ जाओगे और यानी कि आप जो है सम संख्याएं के पेज पर आपको रीडायरेक्ट किया जाएगा। फिर दोबारा से इवन नंबर पे क्लिक करिए तो एट नंबर के पेज पर आ जाओगे। आपके ऊपर भी डिपेंड करता है कि आप इसे कैसे इस्तेमाल कर सकते हो। अब बात करते हैं लाइन नंबर के बारे में। तो इस बटन पे क्लिक करके आप जो है जितने भी पेज लिए हो और जिसमें जितनी भी लाइनें लिखे हो सभी में जो है नंबर आ जाएंगे। जब आप इस पर क्लिक करोगे यहाँ पर काफ़ी सारे बटन मिलेंगे, जैसे कंटिन्यूसली है, अगर आप इस पर क्लिक कर दोगे तो एक से लेकर के जितनी भी लाइनें होंगी सभी में जो है कंटिन्यू नंबर ऐड हो जाएंगे। जैसे देख सकते हो चौरासी लाइनें हैं तो चौरासी यहाँ पर नंबर आ गए हैं। देखिए एक से स्टार्ट हुआ है, यहाँ पर पच्चीस से है, यहाँ पर बयालीस से, यानी कंटिन्यूसली जो है नंबर ऐड हुए हैं। लेकिन वहीं यहाँ पर जो है एक बटन दिया गया है रीस्टार्ट ईच पेज का ऑप्शन है। अगर आप इस पर क्लिक कर देते हो तो यहाँ पर जो है हर पेज में जो है एक से स्टार्ट होगा। देखिए मैं इस पर क्लिक करता हूँ तो देखोगे अभी मैं इसको थोड़ा सा जूम करता हूँ, देखिए इसमें भी जो है एक से स्टार्ट हुआ है और इसमें भी ये देखिए एक, एक से ही स्टार्ट हुआ है। ठीक इसी तरीके से जितने भी पेजेस होंगे सभी पेजेस में जो है प्रत्येक पेज में एक से ही रीस्टार्ट हो जाएगा। इसी में जो है अगला बटन आता है रीस्टार्ट ईच सेक्शन से। देखिए रीस्टार्ट ईच सेक्शन को समझने के लिए हमको जो है सेक्शन बनाने होंगे। इसके लिए जो है मैंने सिर्फ यहाँ पर एक पेज लिया है और यहाँ पर तीन पैराग्राफ हैं। मैं क्या कर, काम करता हूँ, यहाँ से सभी पैराग्राफ को यहाँ से जो है सबसे पहले हटा देता हूँ। जितने भी पैराग्राफ है इसके अंदर से मैंने वो सब पैराग्राफ हटा दिए हैं। अब आपको क्या करना है, यहाँ पर क्लिक करना है, यहाँ पर सेक्शन बनाना होगा। तो यहाँ पर हम जो ब्रेक पे जाएंगे और यहाँ पर कंटिन्यू इस पर क्लिक करेंगे तो देखिए ये पैराग्राफ ही बना है लेकिन ये सेक्शन है, इतना आपको ध्यान देना है। और यहाँ पर क्लिक करेंगे, एक यहाँ से सेक्शन बना देते हैं। मैं यहाँ पर क्लिक करता हूँ और यहाँ पर देखिए ये तीन सेक्शन मैंने बना दिए हैं। अब मैं क्या करूँगा, यहाँ पर इसको सेलेक्ट करूँगा। अब जो है देखिए इसका कमाल, यहाँ पर जाते हैं और रीस्टार्ट ईच सेक्शन पे जैसे ही मैं क्लिक करूँगा तो आप यहाँ पर देखोगे कि जितने भी हमने सेक्शन बनाए थे उन सभी में जो लाइन नंबर है वो रीस्टार्ट हुए हैं, यानी एक से लेकर के पाँच लाइन है, यहाँ पर लाइन नंबर देख सकते हो। इसके बाद अलग जो हमने सेक्शन बनाया था, अलग पैराग्राफ, ये जो है इसमें जो है फिर से जो है एक से जो है स्टार्ट हुआ है और इसमें जो है फिर से एक से स्टार्ट हुआ है। तो इस तरीके से जो है आप रीस्टार्ट ईच सेक्शन बटन का इस्तेमाल कर सकते हो। और यहाँ पर देखिए ये जो ये वाला बटन है सस्प्रेस सस्प्रेस फॉर करंट पैराग्राफ, तो यहाँ पर जो है मान लीजिए आपको यहाँ से यहाँ तक लाइन नंबर चाहिए लेकिन इसके बाद इसमें नहीं चाहिए, या फिर जो है नीचे की साइड में नहीं चाहिए, या फिर शुरू में ही नहीं चाहिए, जहाँ पर नहीं चाहिए बस उसमें आप क्लिक कर दीजिए। इसके बाद यहाँ पर क्लिक करिए, इसके बाद जो है इसको क्लिक कर दीजिए, देखिएगा यहाँ से नंबर हट चुके हैं और अब जो है यहाँ से स्टार्ट हुए हैं। तो यहाँ से जो है आप इस बटन का भी इस्तेमाल करना सीख गए होंगे। तो यहाँ से हम लोग जो है सबसे पहले करते हैं कंट्रोल ए से ऑल सेलेक्ट, यहाँ पर जाते हैं नन पे क्लिक कर देते हैं, हम कोई भी लाइन नंबर नहीं चाहेंगे। तो यहाँ से जो है आप लाइन नंबर ये जो बटन है इसके बारे में कंप्लीट जानकारी सीख चुके होंगे। अब बात करते हैं हाइफेनेशन के बारे में। तो इस बटन का इस्तेमाल करके आप जो है दो शब्दों को जोड़ सकते हो। थोड़ा सा मैं आपको एग्जाम्पल दे देता हूँ। जैसे कि अगर आप जो है नोटबुक बनाते हो और ये मान लीजिए आपकी नोटबुक का पेज है और जब आप कोई शब्द लिखते हो, जैसे आपको महाभारत लिखना होता है, तो जब आप पेज के लास्ट में चला जाते हो तो यहाँ पर जो है सिर्फ आप महा लिख देते हो, इसके बाद जो है डैश लगा करके भारत इधर लिखते हो। तो सेम वही काम यहाँ पर जो है ms word में हाइफिनेशन के द्वारा किया जाता है। देखिए इसको अप्लाई करने के लिए आप जो है सबको जो है सेलेक्ट कर लीजिए एक साथ, यहाँ पर क्लिक करिए, यहाँ पर ऑटोमेटिक और मैनुअल दिया है। ऑटोमेटिक से जो है क्लिक करके अपने आप ये जहाँ पर ज़रूरत होगी वहाँ पर लगा देगा। अगर आप मैनुअल खुद से लगाना चाहते हो तो आपको इस बटन पर क्लिक करना होगा। फिलहाल मैं इस पर क्लिक करता हूँ तो देखिए यहाँ पर जो है नीचे की साइड में लग चुका है। डॉक्यूमेंट में डीओसी इधर लिखा हुआ है, इसके बाद हाइफिनेशन का सिंबल है, इसके बाद U M E N T इधर लिखा हुआ है। ठीक ऊपर की साइड में भी देख लेते हैं कहीं लगा है कि नहीं।
तो ऊपर की साइड में तो और कहीं नहीं लगा है, बल्कि सिर्फ यही लगा है, ठीक है। तो इस तरीके से जहाँ भी डॉक्यूमेंट में ज़रूरत होगी आपके, वो वहाँ पर जो है लग जाएगा। इसके लिए आपको कोई परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। सेम ये काम जो है आप बस इसमें मैनुअल तरीके से भी कर सकते हो। इस पर क्लिक करिए, ये पूछ रहा है यहाँ पर लगाना चाहते हो तो हम कहेंगे यस, बस आप इस पर क्लिक कर दीजिए, ये लग जाएगा। ये देखिए कंप्लीट हो चुका है, ठीक है। तो हाइफिनेशन का काम जो है दो शब्दों को जोड़ने के लिए इस्तेमाल किया जाता है, ये आपको ध्यान देना है। अब बात करते हैं वाटरमार्क के बारे में। तो वाटरमार्क अक्सर आपने देखा होगा कि जो भी मैं आपको पीडीएफ देता हूँ या फिर जो भी लोगों का आप पीडीएफ डाउनलोड करते होगे या फिर ई बुक पढ़ते होगे तो उसमें देखते होगे कि यहाँ पर जो है पेज में वाटरमार्क्स आता है, यानी पेज में उनका जो है जो भी वो लिखे रहते हैं अपने चैनल का नाम या फिर अपना नाम वहाँ पर आता है। जैसे मैं आपको समझा देता हूँ, इस पर मैं क्लिक करता हूँ, कुछ इस तरीके से कॉन्फिडेंटल पे क्लिक कर देता हूँ। देखिए कुछ इस तरीके से आपने देखा होगा पेज में इस तरीके से वाटर बन करके आता है, इसको ही जो है वाटर मार्क बोला जाता है, ठीक है। इसको आप जो है अपने डॉक्यूमेंट में अप्लाई कैसे करोगे वो मैं आपको बता देता हूँ। इस पर क्लिक करना होगा, यहाँ पर पहले से डिफ़ॉल्ट कुछ बने बनाए होंगे, जैसे डोंट कॉपी आप इस्तेमाल करना चाहते हो तो क्लिक कर दोगे, डोंट कॉपी करके आएगा, या फिर जो है कोई यहाँ पर जो है कॉन्फिडेंटल है, इसको क्लिक कर दीजिए, कुछ इस तरीके से बन करके आएगा। मैं थोड़ा सा करता हूँ छोटा, तब देखिए आपको अच्छे से समझ में आएगा। देखिए यहाँ पर दिख रहा है। इसी तरीके से आप जो है अगर आप खुद का लगाना चाहते हो तो यहाँ पर कस्टम वाटरमार्क पे क्लिक करिए। यहाँ पर जो है जो भी आप जो है नाम टाइप करना चाहते हो, जैसे ये कॉन्फिडेंटल को हटा दीजिए, यहाँ पर टेक्स्ट पे क्लिक करना है। अभी अभी मैं सिर्फ टेक्स्ट वाला बता रहा हूँ, आपकी जानकारी के लिए बता दूँ, यहाँ पर आप पिक्चर भी लगा सकते हो, यानी अपना लोगो, अपनी फ़ोटो कुछ भी लगा सकते हो, लेकिन अभी हम टेक्स्ट की बात कर रहे हैं। ये जो कॉन्फिडेंटल लिखा है यहाँ पर जो है आपको अपना जो भी आप वाटरमार्क लगाना चाहते हो आपको वो टाइप कर देना है, जैसे मैंने टाइप कर दिया है। नीचे की साइज़ में जो है फ़ॉन्ट का स्टाइल दिया है, आप यहाँ से बहुत सारे फ़ॉन्ट के स्टाइल दिए गए हैं, आप यहाँ से कोई भी फ़ॉन्ट स्टाइल सेलेक्ट कर लीजिए। इसके बाद जो है साइज़ यहाँ पर देख सकते हो, आप इससे बड़ा चाहते हो या फिर छोटा, यहाँ से साइज़ जो है सेलेक्ट कर लीजिए। इसके बाद कलर दिए गए हैं, आप यहाँ से जो भी कलर सेलेक्ट करना चाहते हो वो कलर यहाँ से क्लिक करिए। इसके बाद जो है हॉरिजॉन्टल चाहिए या डायगोनल चाहिए, डायगोनल देखिए इस तरीके से अगर आप हॉरिजॉन्टल क्लिक करके अप्लाई करोगे तो हॉरिजॉन्टल को सीधे सीधे में होगा। मैं आपको दिखा देता हूँ, इसको जो है क्लोज़ करते हैं। देखिए ये छोटा सा आ रहा है, इसकी वजह से जो है यहाँ पर नहीं दिखा था आपको, लेकिन मैं इसको थोड़ा सा और बड़ा करता हूँ। यहाँ पर जो है कस्टम वाटरमार्क, ये जो साइज़ है इसको जो है हम ऑटो कर देते हैं और ओके कर देते हैं। तो देखिए कुछ इस तरीके से आ जाए। ये जो हमने लगाया है ये जो है हॉरिजॉन्टल है, अगर आप डायगोनल लगाओगे तो कुछ इस तरीके से आएगा। देखिए कुछ इस तरीके से, ठीक है। साइज़ आप अपने हिसाब से जो है जितना मर्जी बड़ा करना चाहो कर सकते हो। मैं 80 कर देता हूँ, इसके बाद ओके कर दूँगा तो और भी बड़ा हो जाएगा। आपके आपके अनुसार है, आप यहाँ से जो भी साइज़ लोगे उसके बाद अप्लाई करोगे वो हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ से हमने ये सीख लिया है टेक्स्ट का वाटरमार्क लगाना। यहाँ पर एक चीज़ आपको ध्यान देनी है कि ये जो चेक है, अगर ये चेक रहेगा तो थोड़ा सा कम ये हाईलाइट होगा, लेकिन अगर आप जो है इसको ज़्यादा हाईलाइट करना चाहते हो तो इसको अनचेक कर दीजिए और अप्लाई कर दीजिए, तो देखेंगे कि थोड़ा और ज़्यादा आपका वाटरमार्क हाईलाइट हो रहा है। ये चीज़ आपको ध्यान देना है।
अब बात कर लेते हैं पिक्चर वाटर मार्क के बारे में। तो यहाँ पर टेक्स्ट सेलेक्टेड है, हमको जो है यहाँ पर पिक्चर सेलेक्टेड करनी है। यहाँ से जो है सेलेक्ट पिक्चर लिखा हुआ है, इस पर क्लिक करिए, आपकी गैलरी खुलेगी। यहाँ से जो है आप उस फोल्डर को सेलेक्ट करिए जिसमें आपने जो है अपनी फ़ोटोज़ को रखा है, जिसको आप वाटर मार्क में ऐड करना चाहते हो। तो यहाँ से जो है हम ms word का पार्ट 4 ले लेते हैं और यहाँ पर जो है इंसर्ट करा लेते हैं। इसके बाद देखिए यहाँ पर जो है इस पर क्लिक कर दोगे तो वही सेम चीज़ है, थोड़ा हाईलाइट ज़्यादा होकर के दिखेगा और इस पर क्लिक कर दोगे तो कम हाईलाइट होकर दिखेगा, ठीक है। मैं इसको जो है अप्लाई करता हूँ। अभी देखोगे यहाँ पर मैं इसको थोड़ा सा नीचे करता हूँ, देखिए यहाँ पर जो है हमारा वाटर मार्क आ रहा है लेकिन थोड़ा कम हाईलाइट है, इसकी वजह से मैं इस पर क्लिक कर दूँगा और अप्लाई करूँगा तो थोड़ा ज़्यादा हाईलाइट हो जाएगा। तो यहाँ से आपने दोनों चीज़ सीख ली होगी, टेक्स्ट वाटर मार्क और पिक्चर वाटर मार्क के बारे में। अगर आप जो है इसमें से हटाना चाहते हो तो आप इसे नो वाटर मार्क कर दीजिए। एक बात और यहाँ पर आप ध्यान दीजिए कि जब आप एक पेज में कोई वाटर मार्क लगाते हो तो जितने भी पेज आप सेलेक्ट करोगे वो सभी में जो है वाटर मार्क लग जाएगा ऑटोमेटिक, ठीक है। तो यहाँ से जो है सेलेक्ट करते हैं नो वाटर मार्क और यहाँ से करते हैं अप्लाई, वाटर मार्क हट चुका है, इसको क्लोज करते हैं। तो यहाँ से आपको जो है वाटर मार्क की जानकारी हो चुकी होगी। अब बात करते हैं पेज कलर के बारे में। तो इस बटन का इस्तेमाल करके आप जो है अपने पेज में कलर जो है फिल कर सकते हो। यहाँ पर काफ़ी सारे कलर दिए गए हैं, बस आपको जो है उस कलर को जो है क्लिक करना होगा। क्लिक करने के बाद देखोगे इस पर इस तरीके से भी ले जाने के बाद जो है वो कलर फिल हो जाता है। जिस भी कलर में आप अपने डॉक्यूमेंट को रखना चाहते हो बस उस कलर पे लेके जाइए और जो है बस क्लिक कर दीजिए। तो हम जो है इस कलर में रखेंगे, इस पर क्लिक कर देंगे। देखिए हमारे डॉक्यूमेंट में कलर फिल हो चुका है। अगर आप जो है ढेर सारे पेज लेते हो तो ये आपका कलर जो है सभी पेज में जो है आ जाएगा। अभी आप देख सकते हो सभी पेज में हमारा ये कलर आया है, यहाँ पर देख लीजिए, ठीक है। तो यहाँ से क्या करना है आपको समझ में आ गया होगा पेज कलर, ठीक। अगर आप जो है इसमें नो कलर करना चाहते हो तो यहाँ पर नो कलर पे क्लिक कर दीजिए, कलर हट जाएगा। एक बात का आपको ध्यान देना है कि जो भी आप यहाँ पर कलर सेलेक्ट करोगे वो प्रिंट नहीं होता है पेज कलर वाला, ठीक है। अभी जो है मैं आपको प्रिंट प्रीव्यू में दिखा देता हूँ। देखिए मैं यहाँ पर प्रिंट पे गया, प्रिंट प्रीव्यू क्लिक किया, देखिए पेज में कोई कलर नहीं आ रहा है। तो आपको ये ध्यान देना है कि पेज तो आप कलर में बना सकते हो बस डिजाइनिंग के लिए, लेकिन वो प्रिंट नहीं होता है। इसके बाद जो है यहाँ पर और भी ऑप्शन दिए गए हैं मोर कलर का। अगर आप इस पर, इसमें से कोई कलर आपको नहीं पसंद है तो आप मोर कलर पे क्लिक करके और भी कलर ले सकते हैं। इसी के ठीक नीचे है फील इफेक्ट का ऑप्शन है। अगर आप इसमें जो है दो कलर तीन कलर भरना चाहते हो, पैटर्न वगैरह पिक्चर वगैरह भरना चाहते हो, जैसे मान लीजिए आप अपने फ़ोटो के अंदर पिक्चर भरना चाहते हो तो यहाँ पर सारे ऑप्शन दिए गए हैं। सबसे पहले बात करते हैं ग्रेडियंट के बारे में। अगर आप टू कलर भरना चाहते हो तो टू कलर पे क्लिक करिए, यहाँ से जो है पहला कलर सेट करिए, यहाँ से दूसरा कलर सेलेक्ट करिए। यहाँ पर जो है स्टाइल दिए गए हैं, किस स्टाइल में आपको क्लिक सेलेक्ट करना है, और इसके बाद सैंपल यहाँ पर दिखाएगा आपको जो है कोई भी स्टाइल पसंद कर लेना है। इसके बाद ओके कर देना, आपके पेज में जो है वो कलर अप्लाई हो जाएगा। इसके बाद जो है यहाँ पर और भी ऑप्शन दिए गए थे, जैसे पैटर्न है, टेक्सचर है। अगर आप टेक्सचर भरना चाहते हो तो टेक्सचर सेलेक्ट कर लीजिए, पैटर्न भरना चाहते हो तो पैटर्न, पिक्चर भरना चाहते हो तो पिक्चर पे क्लिक करिए, सेलेक्ट पे क्लिक करिए, यहाँ से जो भी आप पिक्चर भरना चाहते हो उस पर क्लिक करिए, इंसर्ट पे क्लिक करिए और इसके बाद ओके कर दीजिए। तो आप देखोगे आपके जो पेज में वो पिक्चर आ जाएगी। तो यहाँ से हमने जो है पे, पेज कलर के बारे में पूरी कंप्लीट जानकारी सीख ली है। यहाँ से हम लोग करते हैं नो कलर। इसके बाद बात करते हैं पेज बॉर्डर के बारे में। तो इस बटन का इस्तेमाल करके आप अपने पेज में जो है बॉर्डर लगा सकते हो। ये काफ़ी काम का है, इसको आपको बहुत ज़्यादा ध्यान से देखना है। तो देखिए पेज बॉर्डर पे क्लिक करेंगे, यहाँ पर जो है सबसे पहले तो पेज बॉर्डर की बात कर लेते हैं, इसके बाद बॉर्डर की बात करेंगे, फिर शेडिंग की बात करेंगे, तीनों की बात करेंगे, ठीक है। पेज बॉर्डर पे क्लिक करके आप जो अपने पेज में बॉर्डर लगा सकते हो। यहाँ पर काफ़ी सारे जो है स्टाइल दिए गए हैं, जैसे बॉक्स में चाहिए, शैडो में चाहिए, थ्री में चाहिए, कस्टम में चाहिए। ज़्यादातर हम लोग जो है बॉक्स में ही लगाते हैं। और यहाँ पर ये अगर आपको बॉर्डर नहीं चाहिए तो आप नन पे क्लिक कर दोगे तो बॉर्डर हट जाएगा, ठीक है। फिलहाल बॉर्डर लगाना सीखते हैं। बॉक्स पे क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर ये सेटिंग अभी आपको समझाते हैं, पहले ओके क्लिक करते हैं। देखिए सारे में जो है जो हमारा जो है बॉर्डर लग चुका है। इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर देखिए ये दिया है स्टाइल, बॉर्डर का स्टाइल आप नीचे की साइड में देख सकते हो, कोई भी पसंद करोगे उस स्टाइल में आ जाएगा। ओके कर दीजिए, उस स्टाइल में बॉर्डर बन जाएगा। फिर यहाँ पर आइए, बॉक्स वाला हमने समझ लिया, शैडो में क्लिक करिए तो थोड़ा सा शैडो बन करके आएगा। मैं इस पर क्लिक कर देता हूँ और ओके करूँगा तो देखोगे थोड़ा सा बस साइड शैडो में आएगा। देखिए अभी इस साइड में जो है थोड़ा कम डार्क है, लेकिन इस साइड में जो है ज़्यादा डार्क आ रहा है, ठीक है। ये शैडो बनी है तो आप इससे समझ लीजिए। इसके बाद जो है थ्री में देखना चाहते हो तो बस थ्री पे क्लिक करिए, थोड़ा सा थ्री कलर में आएगा, ठीक है। इसके बाद जो है यहाँ पर कस्टम पे आप जो है खुद का जो है कस्टम बना सकते हो, ऊपर चाहिए या नहीं चाहिए ये चीज़ें ऐड कर सकते हो। कस्टम पे क्लिक करके ओके करोगे तो देखोगे वो चीज़ें कस्टम में हो जाएंगी, मतलब खुद में हो जाएंगी। देखिए ऊपर नहीं है बॉर्डर, यहाँ पर देखिए इसमें भी नहीं है, ना ही इसमें भी है, ठीक है। यहाँ पर क्लिक करिए, यहाँ पर जो है ज़्यादातर बॉक्स वाला ही होता है तो हम बॉक्स ही लेंगे। यहाँ से जो है आप साइज़ ये वाला ले लीजिए, कोई पतला या चौड़ा, यहाँ से हम ये ले लेते हैं। और यहाँ पर इसकी विड्थ भी आप मोटा ज़्यादा कम ज़्यादा कर सकते हो, कितना मोटा चाहिए आपको इतना मोटा ले लीजिए। और अगर आप जो है बॉर्डर का कलर चेंज करना चाहते हो तो आप इस पर क्लिक करिए, यहाँ से वो कलर ले लीजिए जिस कलर में आपको चाहिए। इसके बाद जो है ओके कर दीजिए, तो देखोगे बॉर्डर हमारा उस कलर में आ जाएगा। इसके बाद बॉर्डर में और जो काम की चीज़ है वो ये है आर्ट है। आर्ट पे क्लिक करिए, यहाँ पर काफ़ी सारे आर्ट मिल जाएंगे। अगर आप जो है अपने बॉर्डर में आर्ट लगाना चाहते हो तो यहाँ से कोई भी आर्ट सेलेक्ट करिए, इसके बाद ओके करिए, ये आर्ट ऐड हो जाएंगे। यहाँ पर आपको एक चीज़ का ध्यान देना है कि अगर आप ये जो आर्ट दिए गए हैं इसको और कम या ज़्यादा करना चाहते हो तो आप यहाँ से कम या ज़्यादा कर सकते हो। अभी देखिए ये कम हो गया है, यानी इसकी विड्थ जो है ज़्यादा मोटी हो जाएगी तो कम हो जाएगा, और इसकी विड्थ जो है कम करोगे तो यहाँ पर जो है आर्ट ज़्यादा हो जाएंगे। तो यहाँ पर ओके करोगे तो ये अप्लाई हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पर ये चीज़ें समझ में आई। और जो यहाँ पर काम की चीज़ है वो ये है कि अगर आप जो है खुद से जो है हटाना चाहते हो, मैं आप चाहते हो देखिए यहाँ पर चार बॉक्स दिए हैं, ये एक बॉक्स, दो, तीन, चार, तो ये जो है ऊपर की साइड में नहीं रहेगा, ये जो है नीचे की साइड, बगल की साइड में, ये जो है नीचे की साइड में और ये जो है इस साइड में। यहाँ से आप मैनुअली इस पर क्लिक करके ऐड कर सकते हो। अगर आपको दो ही साइड चाहिए तो ओके कर दीजिए, सिर्फ दो ही साइड बॉर्डर आएगा इस तरीके से, ठीक है। और एक जो सबसे ज़रूरी बात होती है वो ये है कि अगर आपको जो है कभी एक पेज में बॉर्डर लगाना हो और बाकी सभी में नहीं लगाना हो तो ये भी आपको ज़रूर पता होना चाहिए। इसके लिए जो है सबसे पहले हम लोग नो बॉर्डर सेलेक्ट करते हैं और ओके करते हैं। देखिए पहले पेज में बॉर्डर लगाने के लिए हमको जो है इस पर क्लिक करना होगा और यहाँ पर जो है बॉर्डर का स्टाइल देना होगा। यहाँ पर होल डॉक्यूमेंट लिखा हुआ है, इस पर जो है हम लोग this session first page only पे क्लिक करेंगे और इसके बाद जो है ओके कर देंगे। तो देखोगे जो हमने बॉर्डर लगाया है वो सिर्फ फर्स्ट पेज पर ही आया है, बाकी सभी पेजों पे नहीं आया है। ठीक इसी तरीके से अगर आप पेज बॉर्डर पे दोबारा क्लिक करते हो और नीचे की साइड में क्लिक कर देते हो ऑल एस्पेक्ट से फर्स्ट पेज, तो इस पर क्लिक करने के बाद ओके कर दोगे तो ये देखिए फर्स्ट पेज से हट चुका है, बाकी सभी पेजों में लग चुका है। देखिए अब बात करते हैं पेज बॉर्डर में ये जो दो बटन दिए गए हैं बॉर्डर और शेडिंग के बारे में। तो सबसे पहले मैं बॉर्डर के बारे में बता दूं। देखिए बॉर्डर पे क्लिक करके आप जो है अपने ये जो डॉक्यूमेंट लिखे हो सिर्फ उस पर बॉर्डर लगा सकते हो। कैसे लगा सकते हो, मैं जो है सबसे पहले तो इसको जो है थोड़ा सा बड़ा कर लेता हूँ कुछ इस तरीके से ताकि ताकि आपको अच्छे समझ में आए। यहाँ पर मैं जो है इसको सेलेक्ट करता हूँ और इसके बाद जो है बॉर्डर पे जाता हूँ। यहाँ पर मैं बॉर्डर पे क्लिक करता हूँ, ऑल बॉर्डर पे क्लिक कर दूंगा, ओके कर दूंगा। तो देखो जितना मैंने सेलेक्ट किया था सिर्फ उतने में ही बॉर्डर आया है। ठीक इसी तरीके से अगर आप जो है इस पैराग्राफ के ठीक ऊपर और ठीक नीचे सिर्फ बॉर्डर लगाना चाहते हो, अगल बगल नहीं लगाना चाहते हो, तो आप क्या करोगे, सेलेक्ट करिए उसको। यहाँ पर जाने के बाद हम लोग जाएंगे यहाँ पर बॉर्डर पे और यहाँ पर जो है जो बॉर्डर आपको चाहिए उसको सेलेक्ट कर लीजिए। कुछ इस तरीके से बन के आ रहा है। हम ऊपर वाला डिलीट कर देते हैं या फिर बगल वाला हमको डिलीट करना था, सॉरी ऊपर वाला गलती से डिलीट हो गया, तो हम ऊपर दोबारा से क्लिक करेंगे वो ऐड हो जाएगा। तो यहाँ से आप ऐड और डिलीट करना भी सीख गए होंगे। अगर आपको जिसको ऐड करना है बस उस पर क्लिक करिए और उसको हटाना है तो हटा दीजिए। ऊपर नीचे हमको बॉर्डर लगाना है, इसके बाद ओके कर दीजिए। तो देखोगे ये जो पैराग्राफ टाइप था इसमें सिर्फ ऊपर और नीचे की साइड में बॉर्डर आ चुका है। तो यहाँ से आपको ये बॉर्डर वाला समझ में आ गया होगा। अब बात करते हैं शेडिंग के बारे में। तो शेडिंग बटन का इस्तेमाल करके आप जो है अपने पैराग्राफ या किसी भी लाइन या किसी किसी भी टेक्स्ट में शेडिंग दे सकते हो। ये चीज़ें हमने पीछे भी सीखी थी कुछ यहाँ पर, ये देखिए ये है शेडिंग। तो यहाँ पर जो है हमको Page layout में भी मिल चुका है। तो हम जाएंगे यहाँ पर पेज बॉर्डर पे और शेडिंग देंगे। यहाँ से जो है हम लोग जो है यहाँ से कोई कलर ले लेते हैं, ये येलो कलर का, और इसके बाद जो है हम लोग जिसको पैराग्राफ यहाँ पर सेलेक्टर रहने देंगे, ओके कर देंगे। तो देखो कि यहाँ पर जो है शेडिंग अप्लाई हो चुकी है। तो यहाँ से जो है पैराग्राफ में जो भी बटन दिए गए थे सभी के बारे में लगभग मैंने सभी जानकारी दे दी है। अब बात करते हैं इन सभी बटन्स के बारे में। तो देखिए यहाँ पर हमारे पास सिर्फ एक पेज है और यहाँ पर कुछ पैराग्राफ मैंने टाइप किए हैं और हम जो है अगर इसको इंडेंट करना चाहते हैं यानी थोड़ा-थोड़ा खिसकाना चाहते हैं तो हम इस बटन का इस्तेमाल करेंगे। जैसे कि मैं यहाँ पर क्लिक कर देता हूँ और यहाँ पर जो है मैं थोड़ा-थोड़ा क्लिक करूँगा तो देखिए हमारा जो है पैराग्राफ थोड़ा-थोड़ा लेफ़्ट साइड से इंडेंट हो रहा है। वहीं अगर राइट साइड से इंडेंट करना है तो हम राइट साइड से भी कर सकते हैं। ठीक यही काम अगर आप जो है पूरे अपने पैराग्राफ में यानी पूरे पेज में करना चाहते हो तो सभी को सेलेक्ट करने के बाद आप ये काम कर सकते हो। अब जो है इसको करते हैं कंट्रोल जेड, इंटेंट आप जो है समझ गए होंगे। अब जो है हम लोग बात करते हैं स्पेसिंग के बारे में। तो स्पेसिंग का इस्तेमाल करके आप जो है अपने पैराग्राफ में स्पेसिंग डाल सकते हो। देखिए यहाँ पर अभी स्पेसिंग है, ये जो स्पेस है इसको आप बढ़ा सकते हो। जैसे कि अगर आपको लगता है कि ये स्पेस हमको और बढ़ाना चाहिए तो आप इसको बढ़ा सकते हो। ऊपर की साइड से भी और स्पेस दे सकते हो। कैसे करना है, बस इसको आप सेलेक्ट कर लीजिए। सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पर जाइए। अगर आप जो है ऊपर बी फोर यानी पहले स्पेस देना चाहते हो तो आप ऊपर की साइड में क्लिक करिए तो आप देखोगे ऊपर की साइड से स्पेस आ रहा है। अगर आप बीच से ही जो है स्पेस देना चाहते हो तो देखोगे सिर्फ बीच की साइड से स्पेस आ रहा है। मैं थोड़ा सा इस पर इस तरह से कर लेता हूँ, देखिए सिर्फ बीच वाला स्पेस आ रहा है, यानी आफ्टर यानी बाद में स्पेस और बिफोर पहले स्पेस। तो अगर आप अपने पैराग्राफ में स्पेस ऐड करना चाहते हो तो आप जो है इस बटन का इस्तेमाल कर सकते हो। फिलहाल जो है मैं इसे करता हूँ कंट्रोल जेड, सारी की चीज़ें पहले जैसी। अब बात करते हैं ये जो अरेंज वाले भाग में ये जो बटन दिए गए हैं आखिर इनका क्या काम है। तो आपकी जानकारी के लिए बता दूँ, ये जो बटन है वो शेप या फ़ोटो पर काम करते हैं। जैसे कि मैं यहाँ से इंसर्ट पे जा कर के कोई एक शेप ही बना लेता हूँ। यहाँ पर मैंने ये शेप लिया और ये शेप मैंने बनाया तो देखिए यहाँ पर जो है फॉर्मेट टैब ओपन हो जाता है शेप बनाने के बाद। और जो ये Page layout में ये जो भाग हैं वो हाईलाइट हो चुके हैं, यानी ये जो बटन है वो भी हाईलाइट हो गए हैं। अगर मैं बाहर क्लिक करूँगा तो ये जो है डिस हाईलाइट हो गए हैं। तो ये ज़्यादातर काम जो है शेप में ही करते हैं, उसकी पोजीशन वगैरह तय करने के लिए। ये चीज़ें मैंने आपको इंसर्ट टैब में ही बता दी थी। जब ये फॉर्मेट टैब ओपन होता है ये सारी चीज़ें मैंने उसी में इंसर्ट टैब मैंने जब पढ़ाया था उसी में मैंने बता दिया था कि इसको कैसे इन सभी को इस्तेमाल करना है। तो Page Layout Tab का ये जो भाग हम लोग बना रहे हैं इसमें भी इसके बारे में जानकारी दे करके हम इस video को ज़्यादा बड़ा नहीं करेंगे। अगर आपने जो है इंसर्ट वाला video देखा है, इंसर्ट टैब पे जो मैंने बनाया था यानी पार्ट थ्री, उसको अगर आपने देखा है तो आपको ये चीज़ें समझ में आ गई होंगी। ये जो Page layout में ये जो बटन्स हैं, अगर आपने वो video नहीं देखा है तो इस video के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक है, आप उसे देख लीजिए। उसमें बहुत सारी जानकारियाँ मैंने बताई है। दो घंटे से ऊपर का ये इंसर्ट वाला video बना है जिसमें मैंने बहुत सारी चीज़ें बिल्कुल डिटेल में बताई हैं। पूरे समझ लीजिए MS word की जान है इंसर्ट टैब, तो आप जो है उसे ज़रूर देखिए। तो यहाँ से जो है हमारा Page Layout Tab जो है पूरा कंप्लीट हो चुका है। आपको ये video कैसा लगा, ये जानकारी आपको कैसी लगी, नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइए। अगर ये जानकारी आपको पसंद आई, हमारा video आपको अच्छा लगा तो video को आप एक लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों के साथ इस भी इस video को शेयर करिए ताकि उनका भी फ़ायदा हो सके। और चैनल पर पहली बार हो और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। अगर आप जो है किसी टॉपिक पे video चाहते हैं तो नीचे कमेंट करके बताइए। मिलेंगे फिर एक नई video में एक नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।